दोस्तों subscribe करें technical life को और प्रेस करें इस घंटे को तैकि वीडियो're देख पा है आप सबसे पहले अस्सलाम आलेकुम् दोस्तों मेरे नाम इसे फॉल और आप देखने ओर आप देखने है technical life तो इमो डिलीट करके और इंस्टाल करके फिर से इंस्टाल करते हैं ताके दूसरे नमर से चालो कर सके हैं तो दोस्तों आप कोई सा करने की कोई जरूरत नहीं है आप जिस तरह से आप Facebook में अपना दूसरा आइडी खुलने के लिए sign out करते हैं और फिर से दूसरा आइडी डालके आप उसे sign in करते हैं इसी तरह से आप इमो में भी कर सकते हैं तो आज मैं आप लोगों को यही चीज बताऊंगा तो सबसे पहले दोस्तों अगर आप लोग ने मेरा सबसे पहले आप अपना इमो खुलिए इमो में जाने के बाद आप इधर जो मैं यह जो निशान है अब इस पर किलिक करें इस पर किलिक करने के बाद आप सेटिंग में जाएं और इसके बाद एक दम लास्ट में जाएं तो इमो एकाउंट सेटिंग यह जो लिखा इमो डिलेट यूर इमो एकाउंट जो लिखा है इसे कीजिए इससे यह होगा कि आपका एकाउंट सिर्फ इससे साइन आट हो जाएगा फिर ताकि आप दूसरा नमबर से फिर खोल सकें तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं इस पर क्लिक करने के बाद जो आपको पूछाएगा जो जो भी नमबर से आप इस एकाउंट को होता है वे नमबर आप इसे यहां आपको यहां पर डालना होगा चलिए मैं अप्रना नबर डालता हूं कुदर आप किलिक करने तो मैं इस पर किलिक करता हूं उसके बाद यस करता हूं किカンタया कि आप एसकर mapped तो मतलब साइन ठोछया है तो हो चुका है अभुरिशन नमबर से भी आप इमोठोन का जाते ओपन करना जाते हैं वो नमबर यहां पे डाले ताकि आपको आपका उस नमबर से इमो खुल जाए थो चलिए मैं नमडल नहां हूं कि आपके मने अपना इमो डाल दिया अब यह जो साही का निसान अन्हें चिलिक करते हैं ओके और फिर यहां पर नाम पूछ रहा है तो नाम आप जो भी डालना चाहते हैं डाल दीजिए मैं MD सेफ लाँ अब हम यहां पर अगर आप कोई फोटो डालना चाहते हैं तो फोटो डाल सकते हैं फिलाल तो मैं नहीं डालूंगा और फिर उसके बाद अगली वीओने